पोजीशन से हटाने की मांग की है।
जयराम रमेश और कांग्रेस पार्टी को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। किस तरह की भाषा आज के प्रधानमंत्री जी के लिए वो बोल रहे हैं और जो ट्विटर हैंडल है कांग्रेस का, उस पर किस तरह से ओछी टिप्पणी प्रधानमंत्री जी पर की जा रही है। पूर्व प्रधानमंत्री पर कोई टिप्पणी हुई उसको लेकर चिट्ठी लिख रहे हैं और वर्तमान प्रधानमंत्री, जनता के जरिए चुने गए प्रधानमंत्री, लगातार तीसरी बार बने प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री, जिन पर देश के 140 करोड़ लोग गर्व करते हैं, उनको किस तरह से अपमानित करते हैं। कांग्रेस पार्टी के पास मुद्दा विहीन पार्टी वो कांग्रेस हो गई है, इसलिए वो हमारे सोशल मीडिया पर इस तरह की चर्चा कर रही है। हम लोग पूरी तरह मर्यादा में रहकर ही बात अपनी करते हैं।
तो दूसरी तरफ bihar को लेके बात करें तो पिछले कई दिनों के अंदर bihar के अंदर कई चीजें अभी लगातार दो दिन से कई हत्याएं bihar के अंदर देखी जा रही हैं, तो किस तरीके से कहेंगे इसको?
देखिए, मुकेश सहनी जी के पिताजी जीतन सहनी जी की जो हत्या बहुत दर्दनाक तरीके से हुई है, उसको लेकर हम सब दुखी हैं। देश के गृह मंत्री जी ने, bihar के मुख्यमंत्री जी ने मुकेश सहनी जी से बातचीत की है। पुलिस पूरी चौकसी से अपना काम कर रही है। जो हत्यारे हैं उन तक पुलिस करीब करीब पहुंच गई है, जैसा पुलिस ने बताया है। अनुसंधान जारी है, कोई बख्शा नहीं जाएगा। और जो तीन लोगों की हत्या हुई है, दो बच्ची और एक पिता की, उसकी भी जांच पूरी तरह पुलिस कर रही है। bihar में कानून का राज है। नीतीश कुमार जी सुशासन के प्रतीक हैं। वो अपराध और अपराधियों से कोई समझौता न उन्होंने किया है न वो करेंगे। जहां पर भी इस तरह अपराध की घटना हुई उसकी वजह के तह तक भी जाएंगे और अपराधियों को बख्शा नहीं जाएगा।
कश्मीर के अंदर पिछले दिनों में लगातार अटैक देखे गए हैं, जिनके बाद कई लोगों की कई तरीके की स्टेटमेंट आई, पर जिस हिसाब से महबूबा मुफ्ती, असदुद्दीन ओवैसी, बाकी लोग बात कर रहे हैं, उसे किस तरीके से देखें?
देखिए, जम्मू कश्मीर में सेना आतंकियों के खिलाफ एक मजबूत अभियान चला रही है। आतंकियों की से इनकाउंटर में उनको जब सेना उनकी तलाश कर रही थी तो इनकाउंटर हुआ, उसमें हमारे भी चार जवान, एक अधिकारी शहीद हुए। सेना पूरी ताकत से कश्मीर घाटी में जिस तरह आतंकियों को समाप्त किया है, जम्मू घाटी में भी डोडा, किश्तवाड़, पूंछ, राजौरी इलाके में जहां भी आतंक और आतंक की जड़ें हैं उनको पूरी तरह कट करने में लगी हुई है। लेकिन महबूबा मुफ्ती बयानबाजी कर रही हैं। ये वही महबूबा मुफ्ती हैं जो बुरहान वानी की यहाँ आंसू बहाती थी, आतंकियों के घर पहुंच जाती थी आंसू बहाने के लिए। आज इनको बड़ा दर्द हो रहा है और उनके साथ उनके भाई असदुद्दीन ओवैसी भी साथ में बयानबाजी कर रहे हैं। उनको ध्यान होना चाहिए कि अपने सेना के मनोबल को बढ़ाने के लिए बयान दीजिए, न कि सेना पर सवाल उठाइए। सवाल वहां कोई पॉलिटिकल पार्टी अभियान नहीं चला रही है, वहां सेना मजबूती से अभियान चला रही है और उसमें इतनी बड़ी शहादत हुई, इस पर ये लोग इस तरह की सियासत कर रहे हैं, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। देश के लोगों में बहुत गम और गुस्सा है इन पार्टियों के खिलाफ जो सेना के अभियान में शहादत पर भी बयानबाजी कर रहे हैं, ये दुर्भाग्यपूर्ण है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।